मेरे प्यारे देश वातियों, आज नई सिक्षा नीती, बहुत एक मात्रों में कई राचों ने उसको अच्छा इनिसेटिव लिये हैं, और उसके कारण आज एक 21 सदी के अनुरूप हमारी सिक्षा व्यवस्ता को जो अंबल देना चाहते हैं, और विक्सित बारत के सपने के ल मैं नहीं चाहता हूं कि मेरे देश के नवजवानों को अब विदेशों में पढ़ने के लिए मजबूर होना पड़े, मद्दमबर के परिवार के लाखो करोडों रुपिया बच्चों को विदेश पढ़ने के लिए भेजने में खर्ट हो जाए, हम यहां ऐसी सिक्षा व्य मान हो ताकि विदेशओं से लोग भारत के अंदर मुह मुढ़े, अभी अभी हमने बिहार का हमारा गवरप्रदित्यांत रहा है, लालंदा उनिवर्सिटी का पुनन निर्मा导 किया है, फिर से एक बार नालंदा उनिवर्सिटी काम करना शुरू कर दिया है, लेकिन हमें सिख्षा के छेत्र में फिर से एक बार सद्यों पुराने उस नालंदा स्पिरीट को जगाना होगा उस नालंदा स्पिरीट को जीना होगा उस नालंदा स्पिरीट को लेकर के बड़े विश्वात के साथ विश्वगी, ज्यान की परमपराओं को नई चेतना देने का काम हमें करना होगा मुझे का विश्वात हैं कि नई शिक्षानीती ने मात्रु भाषा पर बल दिया है मैं राज्य सरकारों से कहूंगा, मैं देश की सभी समसानों से कहूंगा कि बाशा के कारान हमारे देश की टैलेंट को रुकावट नहीं आनी चाहिए मात्रु भाशा का सामर्थ हमारे देश के छोटे छोटे गरीब से गरीब मा के बेटे को भी सपने पूरा करने का ताकत देता है और इसलिए हमने हमारी मात्रु भाशा में पढ़ाई जीवन में मात्रु भाशा का स्थान परिवार में मात्रु भाशा का स्थान उसकी और हमें बल देना होगा मेरे प्यारे देश स्वासियों जिस प्रकार से आज बिश्व का बढ़लाओं नजर आ रहा है और तब जाकर के स्कील का महत्व भाश बढ़ गया है और हम स्कील को और नहीं एक तागत देना चाहते हैं हम इंडिस्ट्री 4.0 को धान में रख करके हम स्कील डेवलप्मेंट चाहते हैं हम जीवन के हर खेत्र में हम अगरिकल्चर सेक्टर में भी केपिसिटी बिल्णिंग करके इसने के लि और हम स्कील डियाफ प्रोग्रेम को बहुत व्यापक रूप से इस पार लेकर के आए हैं बजेट में भी इसका बहुत बड़ा इस बजेट में इंटर्शिप को भी हमने बल दिया है ताकि हमारे नौजवानों को एक एस्पिरियंस बिले उनकी केपिसिटी बिलिंग हो और बाजार में उनका ताकत दिखाई दे उस पकार जो मैं स्कील युवानों को तयार करना चाहता हूं और दोस्तों आज विश्व की परितितों को देखते हुए मैं साप साप देख रहा हूं कि भारत का स्कील मेंट पावर जो है हमारा स्कील फूल जो नौजवान है वो ड्लो साथियों विश्व दिश्टेजी से बदलता है जीवन के हर शेत्र में साइंस और टेक्नलोजी का महत्मय बढ़ता चला जारे बाला है हमें साइंस को बहुत बढ़ देना के अवश्यक्ता है और मैंने देखा चंद्रयान की सफलता के बार हमारे स्कूल कॉलेज के अंदर सा के नई रूची का मातामण बना है नई दिल्चस भी बढ़ी है तब हमारे सिक्षा संस्तानों ने यह जो मनोभाव बना है उसको नर्चर करने के लिए आगे आना होगा भारत सरकार ने भी रिसर्च के लिए सपोर्ट बढ़ा दिया है हमने जादा से जादा चैस्थापित क है कि हमने नेशनल डिसेज्ट पाउन देशन बदा करके हमने उसको एक कानूनी कि परिवेस्ट में लाकर के ताहिर उपसे व्यवस्ता विख्षित की है कि रिसर्च को लेकर के निरंतर बढ़ बिले और यह निशर्च फाउनडेशन उसकाम को करे चो है बड़े बड़े गर करोड रुपिया रिसर्ट और इनोवेशन के लिए हमने देने का निर्णे किया है ताकि हमारे देश के नौजवान के पाथ जो आइडियाज है उस आइडियाज को हम जमीन पर उतार पाएं